Hello friends and welcome to my YouTube channel. Navratri शुरू हो चुके हैं, इसके लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ। फेस्टिवल सीजन स्टार्ट हो चुका है। I know कोरोना चल रहा है, वैसी चहल पहल तो नहीं होगी, बट अगर आपके घर वाले सेफ हैं, सेहतमंद हैं, तो वही आपके लिए त्योहार है। तो आज इस ब्लॉग में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ दो ऐसी रेसिपीज फास्ट के लिए जो कि बहुत ही जल्दी बन जाती हैं। क्योंकि व्रत में क्या होता है, व्रत में आप कई लोग होल डे फास्ट रखते हैं और सिर्फ एक ही टाइम खाना खाते हैं। उस व्रत में अगर झटपट से खाना बन जाए तो क्या बात होगी। तो बस इस व्लॉग में मैं आपसे वही दो रेसिपीज शेयर करूँगी। और आप बताइए, कईयों ने तो काफी सारे मतलब की तैयारियाँ कर रखी होंगी, जितनी भी हो सकती हैं मैंने भी की हैं, मतलब उतनी तो नहीं हो पाई जितनी कि पहले मैं करती थी, लेकिन फिर भी अपनी तरफ से मैंने की हैं प्रिकॉशंस ले लेके <laughs> क्योंकि मैं बहुत ज्यादा डर रही हूँ, या एक तरीके से ये कह लीजिए कि बहुत ज्यादा प्रिकॉशंस ले रही हूँ कि बाहर की चीजें ज्यादा अंदर ना आए, और अगर अंदर आए तो सेफली अंदर आए ताकि किसी को कोई हार्म ना हो। तो आइए देखते हैं इस व्लॉग में मैंने क्या-क्या किया है।
और ये मैं लाई थी दुर्गा माता की ड्रेस जो मैंने उनको पहना दी है। मेरे पास बहुत ही प्यारी सी छोटी सी मूर्ति है दुर्गा माता की और मैंने ये जो जगा दी थी और चढ़ा दिया था प्रसाद। ये मैंने प्रसाद चढ़ा दिया है। और इसके अलावा मैं करती हूँ दुर्गा सप्तशती का पाठ। कई लोग करते होंगे, मैं सिर्फ आप लोगों से शेयर करना चाह रही थी कि मैं पाठ करती हूँ ये वाला।
अब मैं दिखाती हूँ आपको अपने छोटे बेटे की एक्टिविटी। ये देखिए, उसने हर वॉल पे कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कर रखा है जो मैं बार-बार क्लीन करती रहती हूँ, लेकिन वो फिर भी रोजाना कुछ ना कुछ करता ही रहता है। वो रिटर्न वर्क सीख रहा है और उसका प्रैक्टिस सेशन यही होता है वॉल्स पे, क्योंकि नोटबुक पर लिखना उसको बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर उसको सिखाया <laughs> जाए तो वो मुझे भी वॉल पर ही कहता है करने के लिए। आई थिंक सबके ही बच्चों का यही हाल होता है, या मे बी नहीं भी होता हो कईयों का। कई लोग, कई बच्चे शुरू से ही समझदार होते हैं थोड़े ज्यादा, लेकिन मेरे बच्चे आजकल यही हरकतें कर रहा है। और, अ, मेरा जो बड़ा बेटा है वो भी ऐसे ही करता था, तो उसी के लक्ष्य कदम पे शायद वो चल रहा है। तो बस ऐसे ही उसके साथ भी टाइम स्पेंड होता रहता है। अब मैं अपने बचपन की बात बताती हूँ आपको। जब हम स्कूल जाते थे और मैं फास्ट रखती थी तो हमारे स्कूल में एक बड़ा ही नॉर्मल सा डिस्कशन, या ये कह लीजिए ये टॉपिक जरूर उठता था, अरे यार तेरे घर में तो ये खाना अलाउड है व्रत में, हमारे यहाँ तो नहीं है, हमारे यहाँ ये अलाउड है। जैसे कि अच्छा टमाटर तुम लोग खाते हो, हम तो नहीं खाते यार, तुम्हारे मजे हैं। और कई लोग मिर्च खाते हो, लाल वाली, अच्छा अच्छा अच्छा, हमारे यहाँ नहीं खाते। और, और क्या होता था, हल्दी, मतलब कुछ ना कुछ कईयों के घर में खाते हैं। अच्छा धनिया वाला सारी चीज़, धनिया वाली चटनी खाते हो तुम लोग? नहीं, हमारे यहाँ तो कुछ नहीं खाते। तो सबके घरों में अलग अलग चीज़ें फॉलो होती हैं, जो जिस तरीके से ये व्रत रखता है, बस आप भी घर वालों से पूछिए आगे कि कौन क्या फॉलो कर रहा है, बस उसी तरीके से हम भी फॉलो करें मतलब मैं भी फॉलो करती हूँ। मायके शादी से पहले उनके रूल्स फॉलो होते थे और यहाँ पर आके इन लॉज के रूल्स फॉलो होते हैं। रूल्स कहेंगे या रिवाज कहेंगे, रीति रिवाज जो चल रहे हैं, हम धीरे धीरे अपना ही लेते हैं और वो हमें करने भी आ जाते हैं। तो इसी तरीके से मैंने भी स्टार्ट किया हुआ है। तो हमारे यहाँ धनिया नहीं खाते हैं, खीरा नहीं खाते हैं मतलब कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मेरे मायके में खाई जाती थी, यहाँ पर नहीं खाई जाती और जो यहाँ पर खाई जाती है वो वहाँ पर भी मतलब कि सेम सेम कभी कभी हो जाती हैं और कहीं यहाँ पर नहीं खाई जाती, वहाँ खाई जाती है, वहाँ खाई जाती है तो यहाँ पर नहीं खाई जाती, बस यही चलता रहता है। लेकिन जो मैंने रेसिपीज़ शेयर की हैं, उसमें आई थिंक मैंने सब कुछ वो डाला है जो हर जगह चलता होगा। तो आप देख लीजिएगा कि उसमें क्या डाला हुआ है और अगर आप नहीं खाते हैं तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं रेसिपीज़।
इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए कच्ची मूंगफली और ये है दो कटी हुई मिर्चें, हरी मिर्च और ये है डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा और लिया था मैंने आधा नींबू। ये एक बड़े साइज़ का आलू है जिसे मैंने इन टुकड़ों में काट लिया था और ये हमने लगभग एक टीस्पून के लिया है जीरा और स्वाद अनुसार नमक। जी हाँ फिर उसके बाद लिया हमने साबूदाना। साबूदाना को हाफ एन आवर भिगो कर इस तरीके से आप स्ट्रेनर में रख लीजिए ताकि एक्स्ट्रा वाटर अच्छे से निकल जाए। जी हाँ मैं बनाने जा रही हूँ साबूदाने की खिचड़ी। अब जो है हमने एक बर्तन को गैस पर रखा है, उसमें मैंने ये एक टेबलस्पून घी गरम किया है और घी गरम होने पर मैंने डाल दिया है जीरा। जीरा जब क्रैकल हो जाए तब उसमें डाल दिया हमने अदरक और हरी मिर्च। उसको हम इस तरीके से हाफ मिनट के लिए, लगभग तीस सेकंड के लिए इस तरीके से इसके अंदर रखेंगे। तो आफ्टर थर्टी सेकेंड्स अब हम इसके अंदर डालेंगे आलू जो हमने काटे हुए थे। आप चाहें तो बॉयल्ड आलू भी ले सकते हैं, उससे थोड़ा और जल्दी हो जाएगा ये प्रोसेस, बट मैंने इस टाइम कच्चा आलू ही लिया है। अब हम इसको इस तरीके से मीन्स इसके ऊपर घी की या ये जो अभी हमने मसाले डाले हैं इसकी कोटिंग करेंगे। तो इस तरीके से प्रॉपर कोट करके हम इसको एक से दो मिनट तक चलाएंगे और इसके बाद हम इसको ढक कर पकाएंगे।
तो बस अब हमने लगा दिया इस पर ढक्कन। तो इसको थोड़ा सा गलाने के लिए ये प्रोसेस किया जाता है ताकि ये जो आलू हैं उसमें कच्चापन ना रहे और ये थोड़े से गोल्डन ब्राउन हो जाएँ और गल जाएँ। बस अब मैंने ढक्कन उतारा है, ये देखिए, ये मैं चेक कर रही हूँ कि ये गले हैं या नहीं, ये इस टाइम गल चुके हैं। तो इसमें आपको टू टू थ्री मिनट्स लगेंगे और ये गल जाएँगे। आलू थोड़ा और छोटा काटेंगे तो थोड़ा सा और जल्दी हो जाएगा और अगर आप बॉयल्ड पोटैटो लेते हैं तो और जल्दी हो जाएगा। अब बस इसमें डाल दी है मैंने ये जो हमने मूंगफली ली थी उसको मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया था और इस तरीके से दरदरा उसको पीस लिया था। ये आप मिक्सर में प्रोसेस कर लीजिएगा तो जल्दी हो जाएगा। बस अब हमने इसको मिक्स करना है। जब ये मूंगफली अपना ऑयल छोड़ देगी उसके बाद हमने डालना है इसमें जो हमारे मसाले रह गए हैं और मसाले में तो खैर मैंने सिर्फ नमक ही डाला है। आप चाहें तो जो आप जैसे काली मिर्च, कई लोग लाल मिर्च भी खाते हैं, इस टाइम आप इसमें कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं और धनिया भी डाल सकते हैं जो आप खाते हो व्रत में। तो बस इसके बाद ये देखिए ये घी छोड़ने लग गई हैं मूंगफलियाँ और इसके बाद अब हम डाल देंगे इसमें sabudana. एक्चुअली कईयों के घर में कुछ खाया जाता है, कईयों के घर में कुछ खाया जाता है, तो मैंने ये बहुत ही सिंपल रेसिपी यूज़ की है जो मोस्टली सबके घरों में मीन्स ये इंग्रेडिएंट्स यूज़ हो सकते हैं। तो बस ये देखिए ये हो चुका है मूंगफली भी, तो ये मूंगफली का तेल मीन्स वो छोड़ने लग गई हैं और इसके बाद मैंने डाल दिया ये sabudana. ये sabudana थोड़ा सा स्ट्रेनर से हिला के डालिएगा ताकि दाना दाना गिरे और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक जो कि आपके स्वाद अनुसार ही डलेगा। बस ये हमने डाल दिया है। ये सेंधा नमक में थोड़ी सी गुठली हो जाती है, वो मैंने थोड़ी सी पीस ली थी। बस इसके बाद हम इसको मिक्स कर देंगे। तो ये इसको ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर प्रॉपर एक अच्छा मिक्स देना है। मैंने एक्चुअली आलू जो हैं वो गोल्डन ब्राउन किए थे और मूंगफली को भी, क्योंकि मुझे ये टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाते हैं और एक मुंह में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट देते हैं, क्योंकि जो sabudana है वो बहुत सॉफ्ट हो जाता है। आलू थोड़े से गोल्डन ब्राउन होंगे तो उनका एक अलग टेस्ट आएगा और ये जो मूंगफली है ना, जो दरदरी पिसी हुई है, इसका तो कोई जवाब ही नहीं है इसके साथ, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो जब ये sabudana मतलब गल जाएगा या ये कहिए जब ये खिचड़ी बनने को तैयार हो जाएगी, ये sabudana जो वाइट कलर का है ये ट्रांसपेरेंट होना शुरू हो जाएगा। अभी हल्का हल्का धीरे धीरे ट्रांसपेरेंट होना ये देखिए शुरू हो गया है। मीन्स ये अपना एक अच्छे तरीके से बननी खिचड़ी स्टार्ट हो गई है।
तो ये बहुत ही टेस्टी होती है और आप खाएँगे तो ये बहुत टेस्टी होती है। ये देखिए, ये बन चुकी है। ये देखिए, इसके कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। sabudana एकदम ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब मैंने डाल दिया है इसमें नींबू। कई लोग इसमें बहुत थोड़ी सी चीनी का भी यूज़ कर सकते, करते हैं तो आप भी कर सकते हैं। बस मैंने इसमें डाल दिया है नींबू और ये चटपटी सी, बहुत ही टेस्टी, यमी सी sabudana khichdi तैयार हो गई है। तो ये बहुत ही इजी है बनाने में, बहुत ही यमी है खाने में और इसको खाने से आराम से आपका पेट भी भर जाएगा और ये न्यूट्रिशियस भी है। तो एक बार ट्राई करना बनता है। चलते हैं दूसरी रेसिपी पर। तो इसके लिए मैंने लिए हैं ये दो आलू जो मैंने कद्दूकस कर लिए थे। ये मैंने लिया है सिंगाड़े का आटा, आप कट्टू का आटा भी ले सकते हैं और स्वांग के चावल का आटा भी ले सकते हैं। ये ली है मैंने दो कटी हरी मिर्च और ये थोड़ी सी काली मिर्च और ये स्वाद अनुसार नमक और लिया है मैंने साथ में आधा नींबू। अब जो है ये इन आलूओं में ये आधा कटोरी आटा मिक्स करेंगे और इसमें डालेंगे हम अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो हमने लिए हैं, हरी मिर्च, नमक, काली मिर्च और अब हम इसको करेंगे ए मिक्स। तो अब हमने इसको मिक्स कर देना है। ये मैंने इसमें डाल दिया था इसी टाइम ही नींबू, जो कि बहुत ही चटपटा खट्टा सा टेस्ट देता है और इसको और भी यम्मी बना देता है। अगर आप धनिया या जो मैंने पहले भी बताया था कड़ी पत्ता खाते हैं तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। इस तरीके से आप इसे दीजिएगा एक प्रॉपर मिक्स। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और पानी को फिर से हम करेंगे मिक्स। तो अब भी हमको जो कंसिस्टेंसी चाहिए वो इस तरीके की होनी चाहिए ताकि ये तवे पर आराम से फैलाया जा सके। तो मैंने एक चीला इससे पहले बना लिया है, अब मैं ये दूसरा चीला बना रही हूँ। ये इस पर आपने तवा गर्म होने पर थोड़ा सा लगाना है घी या तेल, जो भी आप यूज़ करते हैं। उसके बाद ये बैटर हम इस पर डाल देंगे और इसको हम ये स्पून की सहायता से ही फैलाएँगे। इस तरीके से हमने इसको फैलाना है, ना ही इसे ज़्यादा मोटा करना है और ना ही ज़्यादा पतला, बस थोड़ा सा थिक रखना है ताकि इसमें जो है आलू जो हैं उनकी एक तरीके से थोड़े से क्रिस्पी भी लगेंगे और सॉफ्ट भी लगेंगे। ये इस तरीके से हमने चमचे से फैलाते हुए चले जाना है धीरे धीरे और इसकी शेप देते हुए चले जाएँगे, जैसे कि इस तरीके से मैं फैला रही हूँ। ये बहुत ही इजी प्रोसेस है और जब भी आप इसको फैलाएँ तो याद रखिएगा कि ये जो तवे का मीन्स जो आँच है वो बिल्कुल आप सिम पर कर दीजिएगा ताकि जो हीट है वो आपके हाथ पर ना लगे।
तो बस ये हमने अब फैला दिया है, ये इसकी आ गई है प्रॉपर शेप। अब हम इन्हें इसको ढक दिया है। दो से तीन मिनट लगते हैं इसको पकने में एक साइड से। ये देखिए, ये थोड़ा थोड़ा ऊपर से ट्रांसपेरेंट हो गया है, ये बिल्कुल अच्छे से बाइंड हो गया है। अब हम इसको पलटा देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। ये बहुत ही क्रिस्पी है ऊपर से और थोड़ी सी इसमें सॉफ्टनेस भी आ जाती है। और जो हम ये ढकने का प्रोसेस कर रहे हैं इसलिए कर रहे हैं ताकि जो आलू लिया है हमने वो अच्छे से गल जाए। अब ये दूसरी तरह से भी पक गया है और मैं इसे इस तरीके से चेक कर रही हूँ पलटा पलटा के थोड़ा थोड़ा, ताकि पता चल जाए ये पका है या नहीं। तो अब ये हो गया है तैयार और अब हम कर देंगे इसकी प्लेटिंग। ये मैंने उतार लिया है। तो ये है ना बहुत आसान, ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। ये देखिए, ये मैंने चीले बनाए थे और इसको आप कर्ड या चाय के साथ खा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और बहुत ही ज़्यादा ये कह लीजिए मीन्स इसमें टाइम की बहुत ही ज़्यादा बचत होती है, ये बहुत ही झटपट बन जाते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
कोरोना जो चल रहा है, अगर आप सभी फास्ट रख रहे हैं, मीन्स पूरे नौ दिन के फास्ट रख रहे हैं, तो प्लीज़ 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 अपना अच्छे से ध्यान रखिएगा। अपनी बॉडी को पानी की कमी नहीं होने देनी है। अच्छे से पानी, अच्छे से लिक्विड चीजें लीजिएगा, जूस, पानी, किसी भी फॉर्म में लिक्विड लीजिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी है अपने आप को हाइड्रेट रखना, अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग रखना। कोशिश कीजिए कि आप फ्रूट्स वगैरह कुछ ना कुछ लेते ही रहें, ताकि आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग रहे, आपकी बॉडी स्ट्रांग रहे और आप हर चीज का अच्छे से सामना कर सकते हैं। जब आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, आपकी हेल्थ अच्छी होगी, भगवान भी सब जानते हैं कि क्या चल रहा है, तो इसलिए आप अच्छे से अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए और खुश रहिए और सेफ रहिए। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। ओहो, कहना तो भूल ही गई, थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो please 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 like, share and subscribe जरूर कीजिएगा और साइड पे जो उसके बेल आइकन होता है ना, प्लीज उसे जरूर प्रेस कर दीजिएगा। So once again thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.